दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग bihar deled entrance exam के लिए सोशल स्टडी के मोस्ट इंपॉर्टेंट 31 क्वेश्चंस करने वाले हैं। और आप लोग दोस्तों चेक कीजिएगा 31 में से कितने क्वेश्चंस का आंसर आप सही कर पाए आज की इस रिवीजन क्लास में, ठीक है ना। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा क्या कहलाता है? दोस्तों 180 डिग्री देशांतर को अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के नाम से जाना जाता है। याद कर लीजिएगा, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। 180 डिग्री देशांतर को अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा का निर्धारण किस वर्ष किया गया था? दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा का निर्धारण अठारह सौ चौरासी ईस्वी में किया गया था। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा की स्थिति, ठीक ना, निम्नलिखित में से किसके निकटतम है? दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा जिसे हम 180 डिग्री देशांतर के नाम से जानते हैं, ये दोस्तों 180 डिग्री पूर्वी एवं पश्चिमी देशांतर के निकट स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्रीनविच से 180 डिग्री मध्याह्न काल्पनिक रेखा क्या कहलाती है? दोस्तों इसे हम अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा कहते हैं, याद कर लीजिएगा। Next question most most important है, ध्यान से समझिएगा आप लोग। देखिए, दूसरी याम्योत्तर रेखाओं के विपरीत अंतर्राष्ट्रीय तिथि सॉरी अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा या तिथि रेखा, बात वही है, टेढ़ी मेढ़ी बनाई बनाई जाती है ताकि, क्या कारण है? इसका कारण है दोस्तों कुछ भूमि क्षेत्रों एवं द्वीप समूहों को उसी कैलेंडर दिवस में रखा जा सके, इसलिए ये रीजन है, याद कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा बिल्कुल सीधी नहीं है क्योंकि इसका क्या कारण है दोस्तों? इसका कारण है कुछ देशों के विभिन्न भागों के दिन एवं समय को एक समान रखना, कुछ देशों के विभिन्न भागों के दिन एवं समय को एक समान रखना, यही कारण है कि अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा बिल्कुल सीधी नहीं है, ठीक ना। उत्तरी प्रशांत महासागर में अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के विचलन का क्या कारण है? दोस्तों उत्तरी प्रशांत महासागर में जो है ना अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के विचलन का जो कारण है यह है दोस्तों एल्यूसियन द्वीप समूह का होना, एल्यूसियन द्वीप समूह का होना, यही कारण है। यदि अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा पर, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक ना, यदि अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा पर दिन के 12 बजे हो तो उस समय भारत का मानक समय क्या होगा? आपको पता है दोस्तों जीएमटी से आईएसटी इंडियन स्टैंडर्ड टाइम साढ़े पांच घंटे आगे चलता है, तो यहां पर शाम होगा, ठीक है ना, याद कर लीजिएगा, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। साढ़े मतलब पांच बजेगा शाम का। पृथ्वी को कितने समय कटिबंधों या कितने टाइम जोनों में जोन में बांटा जा सकता है या बांटा गया है? 24 टाइम जोन में बांटा गया है। Most most important question. Next question, Bharat का प्रमाणिक समय किस देश देशांतर से लिया गया है? देखिए भारत का मानक समय जो है ना ये साढ़े बिरासी डिग्री पूर्वी देशांतर को कहा जाता है, भारत का मानक समय, ठीक ना, साढ़े बिरासी डिग्री पूर्वी देशांतर। और अंतर्राष्ट्रीय कह सकते हो मानक समय वो जो है 180 डिग्री देशांतर को, याद कर लीजिएगा ये दोनों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का प्रमाणिक समय मतलब आईएसटी इंडियन स्टैंडर्ड टाइम किस स्थान से निश्चित किया गया है? ये इलाहाबाद से निश्चित किया गया है, ठीक ना, नैनी स्थान से। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ग्रीनविच माध्य समय जीएमटी, ठीक ना, तथा भारतीय प्रमाण, प्रमाण समय आईएसटी इंडियन स्टैंडर्ड टाइम के बीच समय अंतराल कितना है? साढ़े पांच घंटे का, ठीक ना। तो यहाँ पर क्या सही होगा? पांच घंटे तीस minute. Most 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 important question है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, निम्नलिखित में से किस स्थान का प्रमाणिक समय एवं स्थानीय समय लगभग एक समान है? मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो ये सही होगा दोस्तों नैनी, ठीक ना। देखिए आ गया ना, ये इलाहाबाद में स्थित है। निम्नलिखित में से किस स्थान का प्रमाणिक समय एवं स्थानीय समय लगभग एक समान है? नैनी का। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के सर्वाधिक पूर्व एवं पश्चिम में स्थित स्थानों के स्थानीय समय में कितना का अंतर है? मतलब पूर्व और पश्चिम में यहाँ पर ज्यादा समय का अंतर नहीं है। इसका सही आंसर होगा दोस्तों दो घंटा, ठीक ना, मतलब दो घंटे का अंतर है भारत के सर्वाधिक पूर्व एवं पश्चिम स्थित स्थानों के स्थानीय समय में जो अंतर ये दो घंटे का है। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा, ठीक ना, जिसे 180 डिग्री देशांतर के नाम से जाना जाता है, से कितनी बार विचलित होती है? अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा 180 डिग्री देशांतर से कितनी बार विचलित होती है? तो ये दोस्तों विचलित होती है चार बार, चार बार। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा 180 डिग्री याम्योत्तर से अंतर करती है जिससे कि वह, इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा दोस्तों एक ही प्रशासन के अंतर्गत द्वीप समूह को विभाजित ना करे, एक ही प्रशासन के अंतर्गत द्वीप समूह को विभाजित ना करे। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि किसी स्थान का स्थानीय मानक समय ग्रीनविच समय से 12 घंटे आगे है तो वह स्थान कहाँ स्थित होगा? यह भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका सही आंसर होगा 180 डिग्री ईस्ट। और देखिए इसे दोस्तों आप प्रैक्टिकली भी फाइंड कर सकते हो, मतलब किस तरीके से जो है ना इसका आंसर निकाला जाता है ये मैं आपको बता देता हूँ। देखिए यदि किसी स्थान का स्थानीय मानक समय जो है ना ग्रीनविच, ग्रीनविच समय से 12 घंटे आगे है, जैसे भारत का मानक समय जो है वो जीएमटी से साढ़े पाँच घंटे आगे है, अब यहाँ पर 12 घंटे आगे बोला गया है, तो वह स्थान कहाँ स्थित होगा, स्थान का आप भी आप पता लगा सकते हैं। 180 डिग्री ईस्ट बोला गया है यहाँ पर, तो कैसे आया ये मैं आपको बता देता हूँ। देखिए याद कीजिएगा, चार मिनट में जो है ना एक डिग्री देशांतर होता है, मतलब चार मिनट जो है एक डिग्री देशांतर के बराबर होता है। तो या फिर आप ये कह सकते हो कि एक डिग्री देशांतर बराबर चार मिनट, ठीक है ना। तो हम क्या करते हैं दोस्तों, 12 घंटे आगे हैं तो मतलब 12 घंटे में कुल कितने मिनट है ये फाइंड कर लेते हैं, ठीक है ना, और 4 से भाग कर देंगे तो हमारा देशांतर निकल जाएगा। तो देखिए 12 घंटे में आप बारह छिक बहत्तर हो जाएगा और एक जीरो लगा दीजिए तो 12 घंटे में 720 मिनट हो गया। अब आपको पता है कि एक डिग्री देशांतर 4 मिनट के बराबर है, तो 4 से भाग कर देंगे तो कुल कितने देशांतर होगा ये पता चल जाएगा, ठीक है ना। और जब समय आगे होता है तो उसको हम ईस्ट में मापते हैं और पहले होता है तो उसको हम वेस्ट में मतलब पश्चिम में मापते हैं। पश्चिमोत्तर हो जाता है पहले वाला समय और बाद वाला मतलब आगे है उसको हम पूर्वोत्तर कहते हैं, मतलब पूर्व में, इस तरीके से। तो 4 से भाग करेंगे, चार एकम चार, चार अठे बत्तीस, जीरो और आगे है तो ई लगा दीजिएगा, और मतलब आगे है तो, और पहले है तो आप डब्ल्यू लगा दीजिएगा। इसका सही आंसर ऑप्शन सी हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्रीनविच पर, ग्रीनविच पर समय मध्याह्न 12 बजे हैं, 50 पूर्वी देशांतर पर स्थित एक सम, एक स्थान पर समय क्या होगा? अब इसको भी आप फाइंड कर सकते हो इजीली। पूर्वी यहाँ पर है तो मतलब आगे है 50 पूर्वी, तो आपको पता है दोस्तों एक डिग्री देशांतर कितने मिनट के बराबर होता है, 4 मिनट के बराबर होता है। तो सिंपली आप क्या कीजिए, 50 को 4 से गुना कर दीजिए, मिनट ही तो फाइंड करना है, समय फाइंड करना है यहाँ पर। तो 4 से जब आप गुना करेंगे तो देखते हैं कितना मिनट आता है, पाँच चौक बीस हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है ना, एक जीरो और लगा दीजिए। अब इसको आप क्या कीजिए, तो इसको जो है ना आप मिनट में आगे आप घंटे में इसे चेंज करना है और समय हम पता कर लेंगे, 12 से आगे जोड़ लेंगे तो पहले 60 से हम भाग कर देते हैं, जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा। यहाँ पर कितना आया, छः कम छः, सॉरी छः तीन अठारह हो गया। उसके बाद मतलब कि 3 घंटे 20 मिनट हुआ ना, 3 घंटे 20 मिनट। अब इस स्थिति का देशांतर पर स्थित एक स्थान पर समय क्या होगा, समय बोला गया है तो 12 हो गया, उसके आगे 3 घंटे 20 मिनट जोड़ दीजिए तो 1 2 3 घंटे 20 मिनट यही हो जाएगा शाम का, ठीक है ना। और देखिए यहाँ पर एक चीज आप ध्यान में रखिएगा कि पूर्वी देशांतर अगर लिखा हो ना तो समय को आगे बढ़ा देंगे, जैसे 12 1 2 3 इस तरीके से, और पश्चिमी देशांतर ऐसे कुछ लिखा हो तो फिर घटा देंगे, ठीक है ना, ये ऑलरेडी मैं बताया हूं आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि ग्रीनविच, ठीक ना, ग्रीनविच जो मीन टाइम है ये जीरो डिग्री, सॉरी ग्रीनविच जो है जीरो डिग्री देशांतर पर स्थित है, पर रात्रि के 12 बजे हैं तो 30 डिग्री पूर्वी देशांतर पर स्थित काहिरा में क्या समय होगा। और ये जो ग्रीनविच है ना ये दोस्तों ब्रिटेन, ग्रेट ब्रिटेन में स्थित समय, सॉरी स्थान है, ठीक है, जीरो डिग्री देशांतर पर रात्रि के 12 बजे हैं तो 30 डिग्री पूर्वी देशांतर पर स्थित काहिरा में क्या समय होगा, ठीक ना, 12 बजे हम जोड़ देंगे इसमें, 30 डिग्री में कितने मिनट होता है ये पहले फाइंड कर लेते हैं। तो एक डिग्री में, एक डिग्री देशांतर में 4 मिनट होता है तो चार तिया बारह हो जाएगा, ठीक है, मतलब कि 2 घंटे। अब पूर्वी है तो जोड़ देंगे, एक दो, दो बज, दो बज रहा होगा वहां पर, ठीक ना, 2 बजे रात्रि ही होगा, इसका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। तो इस तरीके से फाइंड करते हैं।
ठीक है ना, आपको पता चल ही गया। पृथ्वी पर दो स्थानों की स्थिति के अनुदैर्ध्य का अंतर 15 डिग्री है, स्थानीय समय में कितना का अंतर होगा? पृथ्वी पर दो स्थानों की दो स्थानों की स्थिति के अनुदैर्ध्य का अंतर, ठीक है ना, फाइंड कर लेते हैं। देखिए हम क्या करेंगे, आपको पता है एक डिग्री देशांतर बराबर चार मिनट होता है, तो पंद्रह डिग्री देशांतर कितने मिनट के बराबर होगा? हम पंद्रह गुना में चार कर देते हैं तो पंद्रह चौक साठ, तो यहाँ पर साफ पता चल गया साठ मिनट निकल कर आ रहा है, तो एक घंटा हो गया ना, साठ मिनट में एक घंटा, साठ मिनट बराबर एक घंटा होता है, तो एक घंटे का अंतर होगा, ठीक है ना, ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। तो इस तरीके से फाइंड करते हैं हम लोग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। यदि दो स्थानों के बीच समय में अंतर दो घंटे बीस मिनट है तो देशांतर में अंतर क्या होगा? मतलब यदि दो स्थानों के बीच समय में अंतर दो घंटे बीस मिनट का है तो देशांतर में अंतर फाइंड कर लेते हैं। देखिए कुल कितने मिनट हो गए, मिनट में कर लेते हैं और उसके बाद हम क्या करेंगे, एक डिग्री में चार मिनट होता है, चार से भाग कर देंगे, देशांतर हमें पता चल जाएगा। तो देखिए दो घंटे साठ साठ एक सौ बीस और बीस एक सौ चालीस हो जाएगा, एक सौ चालीस मिनट हमें पता चल गया। अब चार से भाग कर दीजिए, आपको देशांतर डिग्री देशांतर में पता चल जाएगा आंसर। ये दो से कैंसिल करते हैं तो यहाँ पर आ जाएगा सत्तर बटे में यहाँ पर दो, दो से करेंगे तो पैंतीस डिग्री देशांतर, ठीक है ना, ऑप्शन डी आपका सही आंसर हो जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा, अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा कहाँ से होकर गुजरती है? 180 डिग्री देशांतर से। Most most important question. Next question, Greenwich किस देश में स्थित है? ये दोस्तों यूनाइटेड किंगडम में स्थित है, ठीक है ना, ब्रिटेन में। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक देशांतर को पार करने में दो स्थानों के स्थानीय समय के बीच क्या अंतर होता है? एक देशांतर आपको पता है चार मिनट, अभी हमने पढ़ रखे हैं, ठीक है, एक देशांतर में चार मिनट होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? जो असत्य है ये बता देना है। ऑप्शन सी असत्य है, बाकी तीनों ए बी और डी सत्य है, ठीक ना, सी गलत है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी एक क्षण निम्नलिखित नगरों में से किस एक में घड़ी का समय अन्य तीन नगरों की घड़ी के समय के समान नहीं होता? इसका नाम है अदीस अबाबा, इथियोपिया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। जब ग्रीनविच, ग्रीनविच में मध्याह्न है, एक जगह का स्थानीय समय पाँच बजे शाम है, निम्न, निम्नलिखित में से वह कौन से उत्तर है जिस पर उपयुक्त जगह अवस्थित है? सिंपली हम क्या करेंगे, फाइंड कर लेंगे। देखिए एक जगह का स्थानीय समय पाँच बजे साय है, मतलब आगे है, ठीक ना, आगे है वो समय, तो इसका मतलब पाँच घंटे आगे है, तो पाँच घंटे में कुल कितने मिनट होगा ये फाइंड करके उसके बाद हम चार से भाग कर देंगे तो हमें देशांतर में पता चल जाएगा, और आगे है तो हम पूर्व लगा देंगे, ठीक ना। तो देखिए क्या करते हैं हम, पाँच गुना में साठ कर देते हैं, बटे चार कर देते हैं। देखिए छः पच्चीस तीस, एक जीरो और लगा दीजिए और चार से भाग कर दीजिए। देखिए चार सत्य अट्ठाईस हो जाएगा, ठीक है ना, चार सत्ते अट्ठाईस हो गया, दो जीरो चार पच्चीस बीस, देखिए पचहत्तर डिग्री पूर्व, ऑप्शन ए आपका सही आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके से हम आंसर फाइंड करते हैं, ठीक है ना। चलिए, काहिरा का समय ग्रीनविच से दो घंटा आगे है या तो इसलिए यह स्थित है, दो घंटे आगे है ना, तो क्या साठ साठ एक सौ बीस हो जाएगा, चार से भाग कर दीजिए, चार तिया बारह, तीस, और आगे है तो पूर्वी लगाना है, ठीक ना, ई लगा दीजिए या पूर्वी देशांतर लगा दीजिए, तीस डिग्री पूर्वी देशांतर, ऑप्शन बी आपका सही आंसर हो गया। अब सोचिए पहले ऐसे स्टूडेंट जिनको इस टाइप के क्वेश्चंस नहीं करने आते होंगे, अब कितना आसान हो गया होगा उनके लिए। चलिए आगे के क्वेश्चंस करते हैं। उनतीस में दो शहर, दो शहरों, शहर ए और शहर बी के बीच का कालांतर मतलब समय का अंतर कितना है, तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों उनतीस का ए, अस्सी मिनट होगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहा गया है, यदि भारत में दोपहर बारह बजे का समय है तो उसी दिन किस याम्योत्तर में सुबह के सात बजेंगे। देखिए पहले मतलब घटा देना है तो अंतर पहले फाइंड कर लेते हैं, सुबह के सात बजेंगे तो बारह में से आप सात घटाइए तो पाँच घंटे का अंतर है, और पहले तो इसमें पता है क्या लिखना है, पश्चिमी देशांतर करना है, पश्चिमी, ठीक ना, कि पहले यहाँ पर ये बता बोला जा रहा है, तो पाँच घंटे में कुल कितने मिनट होता है, साठ से गुना कर दीजिए, और एक डिग्री देशांतर बराबर चार होता है, तो हमें देशांतर फाइंड करना है तो चार मिनट से भाग कर देंगे। देखिए यहीं पर कैंसिल कर देते हैं, चार कम चार, और यहाँ पर आपका हो जाएगा चार कम चार, चार पचे बीस, मतलब पंद्रह चौक साठ, पंद्रह पचे पचहत्तर, ठीक ना, पचहत्तर डिग्री पश्चिमी देशांतर होगा, ठीक ना। मतलब ये क्या बोला गया, उस दिन किसी याम्योत्तर में सुबह के सात बजेंगे, तो ये पश्चिमी सॉरी पचहत्तर डिग्री पश्चिमी देशांतर में सुबह के सात बजेंगे, ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। पृथ्वी को कई टाइम जोन में विभाजित किया गया, हर एक टाइम जोन कितने डिग्री तय करता है। देखिए पृथ्वी को चौबीस टाइम जोनों में बांटा गया है, ये तो आपको पता है दोस्तों, ठीक ना, चौबीस टाइम जोनों में बांटा गया है। तो यहाँ पर क्या बोला गया, हर एक टाइम जोन कितने डिग्री तय करता है, तो एक टाइम जोन में जो है ना एक घंटे होता है, याद कर लीजिएगा, चौबीस टाइम जोन में बांटा गया है तो एक टाइम जोन में एक घंटे होता है, तो चौबीस टाइम जोन में चौबीस घंटे होता है। तो यहाँ पर एक टाइम जोन कितने, सॉरी एक हर एक टाइम जोन कितने डिग्री तय करता है ये बोला गया है। तो एक घंटे एक टाइम जोन होगा, चौबीस घंटे चौबीस टाइम जोन होगा, तो एक घंटे में कितना देशांतर होता है ये हम फाइंड कर लेते हैं। तो देखिए एक घंटे में सात साठ मिनट होता है और एक डिग्री देशांतर बराबर चार मिनट, तो चार मिनट से भाग कर देंगे तो यहाँ पर हमारा पंद्रह डिग्री देशांतर आ जाएगा, ऑप्शन भी आपका सही आंसर हो गया। ठीक है, तो इस तरीके से करते हैं। सो thank you दोस्तों, अगर आप और क्लास देखना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट चेक कर लीजिएगा।